अई दि बीऊलिवूट एक्ट्रेस, दीपीका पादगौन की फिल्म रिलीज हने वाली होती है तो कोई नया विवाज सामने आ जाता है एक बार फिर जब दीपीका पादगौन की फिल्म होने जा रही है तो रिलीज से पहले ही ये फिल्म बुसक्रिलों में पड़ गई है लक्ष्मी अगरवाल का case लड़ा था आरपड़ा ने इस याश्का में कहा है कि उन्होंने कई सालों तक लक्ष्मी अगरवाल के रिए case लड़ा लेकिन उन्हें फिल्म में कोई credit नहीं दिया गया है इस वज़़ा से वो чाती है कि फिल्म की release पर रोक लग जाये आपको बता द की इस से पहले एक लेखक ने फिल्म को ले करके कॉपीराइट मामला दर्ज कराया था। ये याजिका राकेश भार्ति नाम के एक लेखक ने दायर की थी। इसमें राकेश ने दावा किया था कि उन्होंने एसिध हमले की एक स्पीरीत के जीवन पर कहानी लिखी थी। जाद है कि इससे पहले डीपिका के JNU जाने पर भी काफी हंगामा हुआ, कई पार्टियों की नेताओं ने उन्हें ट्रोल भी किया, इसकी बाद सोसल मेडिया पर हैस्टैक, बाइकार्ट, छपाक ट्रेंड होने लगा, तो आज की हमारे इस वीडियो में बस इतना ही, आपको Znews Digital Media, धन्यवाद